Hello Friends, Welcome back to our channel So guys, definitely आज हम बात करने जा रहे हैं बिटकोइन के बारे में देखना पड़ेगा कि बिटकोइन क्या बुल साइकल के अंदर है या बेरे साइकल के अंदर है उसके बारे में आज हम बात करेंगे अपने इस वीडियो के अंदर अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हुआ है तो definitely आप like subscribe कर दीजिए और अगर किसी को भी कोई भी problem आती है तो definitely आप हमारे चैनल के link से टेलीग्रम ग्रुप को ज्याइन कर सकते हैं जिससे अगर आपको किसी भी परकार की कोई भी problem है कुछ भी आपको create करने के अंदर problem आ रही है जैसे wallet create करने के अंदर problem आ रही है या कुछ भी किसी भी coins के बारे में अगर आपने पूछना है तो definitely आप हमरे telegram group के उपर हमें join कर सकते हैं उसका link आपको description के उपर मिल जाएगा तो अभी बात हम bitcoin के उपर करने जा रहे हैं अगर आप कोई बंदा यहां पर buying करना चाहता है definitely मैं highly recommend करूँगा सारे sports के उपर आप थोड़ी थोड़ी buying कर सकते हैं so second sport हमारा हो सकता 24,000 dollar के according ली क्योंकि यहां पर थोड़ा सा आप देख सकते हैं यहां पर थोड़ी trading हुई थी इसका यह sport बन चुका है तो next अगरा sport होगा sport number 3 होगा वो almost जो last all time high था BTC का 90,500 dollar के accordingly अगर आप calculate करेंगे तो मोटा मोटा अगर आप लेकर चल सकते हैं 20,000 dollar एक तीसरा sport बन सकता है तो यह होगी sports की बात कि यहां तक अगर price गिरता है तो यहां तक यह hit कर सकता है अगर किसी बंदेन अगर BTC को buy करना है तो वो इसको parts की accordingly इसकी उपर अपनी bit अभी लगा सकता है और wait कर सकता है कि market यहां पर आ जाए confirmation market यहां तक गिरेगी या नहीं गिरेगी ऐसा मैं predict नहीं कर सकता है क्योंकि बहुत लोगों के पास यूएस्टेटी भरबर के पड़ा हुआ है तो definitely वेल साप से ज़्यादा understandable है उनको पता है कि लोगों के पास बहुत ज़्यादा यूएस्टेटी पड़ा हुआ और वो BTC buy करने के लिए लोग त्यार है तो definitely इनसे उल्टा ही करेंगे जो अभी तक का जो मेरा experience इस market के accordingly तो ये बात होगी sports के बारे में अभी हम बात करते हैं कि देखिए अभी आपके सामने ये BTC का चार्ट है इसके accordingly अभी आप देख सकते हैं कि ये बहुत बड़ा एक head and shoulder का pattern create हो रहा जैसी किसी अगर आप इसको गूगल के उपर भी सर्च कर सकते हैं कुछ नहीं करना head and shoulder का pattern आप देखिए वो कैसा होता ये छोटे-छोटे चार्ट साब को available हो जाएंगे इसके accordingly आप देख सकते हैं कि market बार-बार bearish गई है इस चार्ट के accordingly तो यहाँ पर यह fulfill होगा या नहीं होगा यह तो अब देखने माली बात होगी क्योंकि ज़्यादा chances होते हैं कि market यहाँ से आसे निकल के नीचे को आए तो यह chances हो सकते हैं कि जिसके accordingly बहुत बड़े-बड़े player बोल रहे हैं कि हम अभी BTC की अंदर bearish हैं और definitely यह BTC का जो next target हो सकता है वो $20,000 और $24,000 हो सकता है maybe वो हो सकता है मैं confirmation नहीं दे सकता है अगर इस pattern को अगर उन्होंने गलत साबित करवाना है तो definitely यहाँ से market को उपर उठाना पड़ेगा और market उठकर कम से कम $44,000 को जानी चाहिए यानि कि यह जो spot level बनाया हुआ मैंने जो resistance level बनाया हुआ आप इसको दियान से देखिए इसको break करना पड़ेगा यह अभी बना हुआ almost $42,000 के आसपास का बना हुआ अगर मोटा मोटा लेकर चालते है $41,500 का आसपास है यहाँ से market क थोड़ा से ऊपर जाना पड़ेगा और इस resistance को break करके अगर यहाँ पर BTC tradable हो जाता है तो definitely आप एक next bullish market के अंदर enter हो सकते हो तो यह बात होगी इस pattern के accordingly अब हम बात करने जा रहे हैं थोड़ी सी history के accordingly की history से हमें क्या सीखने को मिलता है और next क्या हो सकता है BTC की pair के अंदर त जो history के accordingly हम देखते हैं यह देखे मैंने history के accordingly बनाया हुआ भी आप देख सकते हैं कि 2016 के अंदर जो BTC की second halving हुई थी वहाँ जो BTC का price था वो almost $650 के आसपास price था यानिकि जब second halving complete हुई थी या उस दिन halving हुई थी उस दिन जो BTC का price था वो $650 के according था उसके बाद का जो BTC ने next अपना all time high लगाया था almost $19,500 का तो इसके accordingly हम इसको calculate करेंगे कि कितने access का profit हुआ वहाँ से लेकर वहाँ तक वहाँ से लेकर मतलग का मेरे कहने का मतलग अगर second halving के accordingly हम इसको calculate करते हैं तो हमें definitely यह पता लग जाएगा कितने percent और कितने access का gain हमें मिला है first second halving से लेकर जो BTC का all time high लगा था 19th December 2017 को तो उसके accordingly हम इसको calculate करेंगे तो थोड़ा carefully watch कीजिएगा थोड़ा मैं चार्ट को बढ़ा कर रहा हूँ आपके सामने भी आप देख सकते हैं तो इसको हम calculate करेंगे इस चार्ट को तो definitely हम इसको पहले 650 डोलर के आसपास लेकर आएंगे चार्ट को और हम इसके all time high तक इसको complete करेंगे तो अभी आप देख सकते हैं almost almost जो इसका target बना हुआ है तो आप देख सकते हैं कि 2870 परसंट का gain हुआ था 650 डोलर से लेकर almost almost यहां तक almost almost two hundred two thousand nine almost 2900 बोल सकते हैं 2900 परसंट का gain हुआ था 650 डोलर से लेकर तो इसके halving से लेके all time high तक अभी इसी की according लिए हम जो next next जो moment है उसके according लिए हम इसको calculate करने की कोशिश करेंगे यह आप देख सकते हैं कि जो बीटीसी की जो थर्ड halving हुई थी उसका जो प्राइस अभी आप देख सकते हैं इसका प्राइस जब जब बीटीसी की थर्ड halving हुई थी तो उसका प्राइस 8500 डोलर के according लिए था और इसको हम calculate करेंगे as same जैसे हमने जो लास्ट चार्ट अपना calculate किया उसके according लिए हम इसको calculate करेंगे कि यह कितने percentage का हमको gain दे सकता है तो उसके लिए आपको carefully watch करना पड़ेगा फिर से हम हम अपना प्राइस चार्ट उठा लेंगे थोड़ा सा यह इसको consider करने में थोड़ी सी problem आती है तो definitely यहां से हम consider करेंगे यह भी सब्सक्राइब तो डेफिनेट इसको almost okay सब्सक्राइब हम यहां से यह से 2009 9% का gain हुआ था लास्ट हाल्विंग के कोडिंग लिए तो इदर से हमें इसको calculate करने जा रहे हैं तो अभी आप देख सकते हैं तो इसका टार्गेट बंढ रहा है almost almost जी इसका देखी अभी almost यह target बंढ रहा भी आप देख सकते हैं जो इसका टार्गेट निकल गया रहा almost to $2,60,000 so इसको देखने माली बात यह होगी कि यह fulfill होता है कि नहीं होता क्योंकि जो इसके accordingly देखा जाए जैसे मैंने पड़ी last पीशे previous बात की है कि इसके लिए 518 बार्स और 518 डेज का time period लगा था तो जो next halving हुई थी हमारी जो last year halving हुई थी उसके accordingly जो इसका जो target बन रहा है वो target अभी भी complete नहीं हुआ क्योंकि time period अभी बहुत है अभी time period almost complete होगा 11th October 2021 को उसके accordingly हमें check out करना पड़ेगा क्या BTC का price bullish market के अंदर है की नहीं है फिलाल हमें bullish हो इस market के अंदर तो definitely यह दो target मैंने आपको बता दिया कि यह ऐसा ऐसा हो सकता है sport मैंने बता दिया और दूसरा यह target बता देगर history repeat होती है तो BTC का price 2.5 lakh dollar easily easily hit कर सकता है इस full market के अंदर तो definitely इसी की accordingly बहुत बड़े बड़े बंदे जो अपना price target है वो देने के आपको कोशिश करते हैं तो definitely यह एक मैंने भी छोटी से simple video रखी आपके लिए कि यह ऐसा create हो सकता है scenario ऐसा बन सकता है तो definitely अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो कि तो definitely आप इसको like subscribe कर सकते हैं अगर कोई भी doubt आए तो please telegram group के उपर आप join कर लीजिएगा Thank you guys